यहाब कोई बंबं वगेर मत निकल जाना और उपसे लग रहा था कि बहुत सारे बंब निकल गए थे तो क्लाश ओक्लाइंस के कैपिटल रेट के एक और नहीं वीडियो में तुम सभी का स्वाग आथे और आज की वीडियो में मैं तुम सभी को दिखाऊंगा कि विजर्ड वैली को हमने कैसे मतलब मैंने अपने दो एटक में थ्री स्टार मारा था और वह भी इस वाले बेस के ऊपर कैसा वाला बेस है वह भी तुमनों को दिखाता हो यह देखो तो बेस का लियाउट कुछ ऐसा तुमनों को पता होगा कि विजर्ड वैली और नाम किया उसका बार्बेरियन क्याम इन उनको दो एटक में थ्री स्टार माना लगभग इन्पॉसिबल है विजर्ड वैली का प्रावलम यह है पहसे तो यह जगा और साथ में यह वाली जगा यह पर तो खाली है उससाथ में इनकी वज़र से दू ऐिस जभी बढ़ना है लेकिन हमारे इस अटाक में भीडिया था तो मर्स जो इन भीडिया था तो सचा डिझांक की चलो तुरुको दिखा सब्सक्राइब अंदर गुशा दिया, और यहाँ पर चार चार विजर्ट आवर एक जगह पर रखे हुए था जो कि बहुत ही नादानी वाली काम थी तो उसके पर मैंने एक frost spell गिरा दिया था और बस शायद मुझे यह पर frost spell नहीं गिराना चाहिए क्योंकि frost spell गिराने के लिए सिब इन चारो को ही और एक कैनन को इसने फ्रीज किया था बाकि जो दो है वो बेकाल है क्योंकि मैंने को एर टूप लिया नहीं था लेकिन इस सरब में अगर frost spell डालता तो कुछ ज्यादा value मिलती नहीं उपसे दो-दो hogs आयते वैसे यह बीच में छोटी सी नदी जा तो रही है लेकिन नदी उतनी भी ज्यादा चौड़ी नहीं है क्योंकि hogs उस नदी को फान के आ रहे हैं जंप मार मार के लिससे कुछ hogs चले गाते अंदर लेकिन चार-चार wizard tower मिलके hogs को मार रहे थे जितनी भी free spell यहाँ पे हो लेकिन hogs का काम तमाम होना तो निस संदे है ना मुंकिन नहीं था तो इस सर्फ से थोड़ा स्पीर को लाता है कि mountain golem बहुत धीर धीर से attack करता है तो mountain golem इस सर्फ से चलागा और मेरे पास एक hawk बाकी था क्या मुझे यह इस वाल एक hawk को बचाके नहीं रखके उन दूसरे hawks के साथ देना चाहिए था तो पहले बला अटक में हमने क्या कितने पसंद लाया था 35% वन स्टा और मुझे लगा नहीं था कि दूसरे वाल अटक में हम इस वेस को 3 स्टा मार देंगे मतलब 75% यह एक की बात कर रहा हूँ कि अगर तुम ऐसे बेसे पर बहुत सारे मतलब बिना सजाई हुए बेसे पर अटक मारते हो तो जहां पर दिफेंसे ऑटमाटिक खुल जाते हैं वह अपर तुम लोग को पता हो कि इधर क्या रहता है वह इधर मैंने एक यह जो हमारे पास बार्बरियन लेकर गया था, Mountain Barbarian, Rage Barbarian जो ही का इसको इधर में डाल देती ,fSB-BArbarian तो उस ने इस त्रफ से काम सही में देता, तो इस तरफ से moutain Nevertheless कि इस तरह सब सारे डीफेंसेस तोने का केलिए मैं वेट कर रहा था जब तोड़ना हो गया तो इस अब से मैंने हॉक्स को डाल लिया सारे हॉक्स एक साइक क्योंकि मैंने पीछी वाली रेट वीगेंड की वीडियो में तुम लोगों ने देखा होगा तो याद हो कि हॉक्स तुम किस टाइम पर कितने क्वांटिटी में एक जगह पर डालत हो उससे तुम्हारा अटक कैसा जाएगा बहुत निर्वर करता है कि एक करकर डालोगा तो बर्बरियन उथर अर्ट का हुआ था और इससरब से दो तेसला निकले उसी के बाद मैंने अपना जो इलेक्ट्र स्वेल था फिर लाइटनिंग स्वेल उसको यहापर डिपलोई किया और काम मी हो गया लेकिन यहापर एक गलती हो गई थी कि मांटन गोलेम रह गया था लेकि जिस लेवल पर हम थे सब वही कर सकते थे किया सब एक ही स्वेल ले जा सकते थे दो लेवल का इससे लिए फ्रॉस्फ़ल को ले लिया था दो का था तीन का जगा लेते है यह लोग नहीं दो का ही लेते हैं तो मुझे लग रहा था कि यह तो मांटन गोलेम की एचपी खतम हो जाएगी यह पर यह अटक टाइम फेल हो जाएगा लेकिन इस जगे पर मुझे लग रहा था है एच भी तो थी यह आपकोई बंबं अगेरा मत निकल जाना और उपर से लग रहा था कि बहुत सरे बंडी खल गए थे तो इदर से मुझे लग रहा था कि यह अटक siya टा वीडियो होएं और हाँ 500 सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत बहुत शुक्रिया नेक्स टार्गेट है हमारा पास्व पचास फाइफ फाइफ जीरो तो अगर चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना बाइ बाइ